हेलो गाइस, वेलकम बेक टू माई चैनल सिंस जैसा मैंने आप सभी को प्रॉमिस किया है मैं डिफरेंट वीडियो के साथ इस चैनल पे अबलेवल हूँगे सो मैं अपना वो प्रॉमिस फुल्फिल कर रही हूँ और मैं चाती हूँ आप गाइस मुझे सपोर्ट करें क्योंकि आगे हम डिफरेंट लेंगवजिस के साथ अपनी वीडियो को अप्लोड करेंगे मैं कोशिश यह करूँगे कि आपको जितना भी कम्पीटर फिल्ड में अभी तक हमने सीखा है और जो हम आगे सीखेंगे वो सब इतना सफिशेंट हो कि आप कम्पीटर फिल्ड के अंदर कोई भी चीज़ परफॉर्म करें तो आप उसे परफेक्ली और सक्सेस्फुली रन कर जा सकें आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने जा रही है STML, CSS कि STML के अंदर क्या ऐसे वैरियेशन साहे कि हम कैसे CSS को यूज करा सकते हैं अपने STML के अंदर, STML नॉर्मल बेसिक कोट के अंदर है मैं आपको एक बात और बता दूँ CSS का टुटोरियल में अलग से भी डालूंगी विकॉज CSS अपने आपने एक वास फिल्ड है और उसके वाले में हम अलग से डिसकस करेंगे बट हेयर मैं आपको थोड़ा बात हिंद दूँगी और थोड़ा बात डिफरेंट टाइप्स उसके बताऊंगी कि कैसे CSS यूज करा सकते हैं अपने STML वैब पेज के क्रिएशन के अंदर So, let's start यहापे मैंने सिर्फ की पॉइंट्स प्रोवाइट किये हैं अबाउट इस तिंग हेयर, have a look मैंने आपे प्रोवाइट क्या है आपको STML CSS के वारे में STML CSS एग्जेक्ली होता क्या है अगर में बात करूँ इन सिंपल वर्डिंग में अगर में बात कर रहे हूँ, it's a cascading style sheet that is हम आरी जो particular वैब पेज है वेट अगर हम बात कर रहे हैं, हमारा एक particular वैब पेज है हमने एक वैब पेज क्रिएट किया है यूजिंग STML अगर हम उस वैब पेज को जो हमने क्रिएट किया है STML and with CSS उसको यूज करें अगर हम अपनी चाइल्ड क्लास के साथ हम कह सकते हैं, हम उसे यूज करें with child वैब पेज सो उसे हम कहते हैं, कास्केडिंग यूज कर रहे हैं, अपने पेरेंट वैब पेज को यूज कर रहे हैं अपने चाइल्ड वैब पेज के अंदर आपने पेज बात करनाओ उसका मेंस होता है, अपने प्रोग्रामेंग आपनी क्लास को यूज के अंदर सो हमने क्या कर रहे थे हमारी import करा रहे थे या implement करा रहे थे अपनी different class को another class के अंदर similarly अगर हम एक web page को import करा हैं दूसरे web page में या हम अपना parent web page create करें अलग से ही inside अपनी main program के अंदर ही parent page में क्या होगा वो सभी basic information contain करेगा जो हमारा web page को provide कराना है at an output but here child web page के अंदर हम उसको run कराएंगे अपने किस उस main web page की उस parent web page की सभी information को जो हमें output में provide देगा तो that is called cascading and here is style sheet का means क्या है styling करना styling करने में हर एक चीज आ जाती है हमारा color आ जाता है color of font, exact margin आ जाती है, padding आ जाती है each and everything जो हम अपने text को implement कराएंगे text में और अपने web page के background में हर एक चीज जो हम implement कराएंगे उसमें जो changes लेके आएंगे वो सभी कहलाती है हमारी style और शीट हम उस sheet को क्या कह रही है जो हमें output में प्रोवाइट करेगी वो है हमारा वो वेब पेज, that is हम उस sheet को particular sheet में जब हम drawing करते हैं तो हम उसे क्या कहेंगे style sheet कहेंगे जब हम उसके अंदर different styling का यूज करके another child वेब पेज के अंदर उसे इंप्रिमेंट करा दें अगर हम बात करते हैं एक हमारी sheet है इस पर हमने लेक्ट से डॉरिमोन बनाया है next दूसरी वेब पेज के अंदर लेक्ट से हमने क्या बनाया है नूबिता यह दोनों अपस में लिंग है दोरिमोन और नूबिता अपस में लिंग है इसका means क्या है जो हमने style sheet प्रोवाइट की है वह वह करेगी अजा cascading बेकॉस नूबिता डॉरिमोन के बिना कुछ नहीं है डॉरिमोन नूबिता के बिना कुछ नहीं है यह दोनों हमारी चाइल क्लास से जो हमने बनाए है डॉरिमोन नूबिता इस तरीके से यूसम करा सकते हैं अपनी cascading style sheet को यहां पर देख सकते हैं मैंने code प्रोवाइट किया है यह पर्टिकूलर code है स्टार्टिंग से देखिया त्रम्दी स्टार्टिंग head के बाद अगर हम head में बात कर रहे हैं head के अंदर अगर हम containing करा रहे हैं अपनी style tag की style tag की अगर हम containing करा रहे हैं inside our head और अगर हम head के अंदर head tag के अंदर अपनी containing करा रहे हैं link tag की यह हमें प्रोवाइट कराता है internal css and external css का example प्रोवाइट होगा अब यहां पर मेरे right hand side पर देख सकते हैं provided यहां पर है क्या यहां पर देखिया head के अंदर ही मैंने link tag को प्रोवाइट करा है and मैंने इसके बाद रिखा यह है external css so अब हम बात कर रहे है types of css क्या क्या है internal css की बात करें अगर हम head के अंदर अगर हम style tag को use कराते हैं and उसके अंदर body की refining करा दें अपनी heading की defining कराएं किस basis पे उनके color, font, border, padding, margin, etc. जिपनी भी things हमें change करानी है अगर हम उसे contain कराएं अपनी style के अंदर with this respective key value pair method हमेशा याद रखें जब हम style tag का use करेंगे use करेंगे हम key value pair को inside our curly braces जिस चीज के अंदर हमें change कराने उसका particular यहां पे हम tag का name provide कराएंगे that is हमें body में change कराना है that is body का background होगा हमारा powder blue हमने प्रोवाइट कराई है body next heading 1 का हमने क्या करा है heading 1 यहां पर प्रोवाइट कराई है हमने उसका color रखा है blue pond की family रखी है बरडाना pond का size is 300% since यह चीज में जादा discuss नहीं करने क्योंकि previous video में I have discussed all these things very clear and short wording में मैंने इसे बताया था ताकि आपको easily समझने आ सके so I hope आपको internal CSS समझने आया हूँ let's move forward अगर हम inline की बात कर रही है inline का means क्या होता है और internal में क्या difference है मैं आपको यह पहले बता दूँ internal का means यह है हमारे web page के अंदर content है हमारा चाहिए अब हम head के अंदर content करें इसे so जब कभी भी हम head के अंदर अपने किसी भी style को provide करा रहे है किस tag के साथ style tag के साथ remember this line style tag के साथ so वो हमारा internal css कहलाएगा inline css कहलाएगा inline means body के अंदर हम जब इसे contain करा रहे हैं अपने किसी भी style को and यह जो style होगी वो use होगी as an attribute style कैसे use होगी style use होगी as an attribute so हम उसे कहते हैं inline css remember this line next अब हम बात कर रहे हैं क्या अपने external css की अगर मैं external css की बात करूं यहाँ पर आप देख सकते है external css में मैंने यह particular line रिखी है head के अंदर जैसा मैंने previously discuss किया so इसके अंदर मैंने क्या करी है link tag कर यूज करके हां पर मैंने rel attribute कर यूज करा है and href attribute कर यूज किया है so href कर यह क्या है यह वो html reference हमने provide क्या है html reference provide क्या है उस css webpage का जो हमने define करी है किसके अंदर another file के अंदर so इसके लिए हमें already जो हम refer करेंगे अपने real web page के लिए real web page हमारा save है with this style sheet and जिसे हम refer कर रहे है वो save है styles.css so styles.css में मैंने इसे body की refining करी है कि body यह contain कर रहा है यह changes हमें provide कराने है next अगर हम बात करें और इसके अंदर एक बात आप याद रखेगा style that आप यूज कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं it's up to you and it's up to the version जो आप यूज कर रहे हैं next यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं inside body अब आप देख सकते हैं that is reference कहां से लेगा जो हमारी change होगी body के अंदर वो कहां से होगी यह उन सभी चीजों से होगी जो हमारी content है inside are style.css file remember this file को save भी आपको .css से ही करना है because यह जो हमारा particular syntax से use किसके लिए होता है CSS के लिए ही use होता है इस tag का use basic syntax का use हम कभी भी HTML के अंदर नहीं करते हैं so CSS is a part of HTML हम कह सकते हैं CSS part है HTML का लेकिन HTML की containing में CSS की defining different तरीके से होती है so I hope यह आपको समझ में आया हो internal, inline and external CSS so मैं आपको यह particular code समझ में आया होगा में आपको यह दिखा देती हूं आप यहां पर देख सकते हैं मैंने styles.css name से अपनी इसको सेफ किया है जिसमें जिसमें मैंने फाइल के अंदर body and heading and paragraph की defining की है next next हमारे फिर्स code है style sheets जो रिफर कर रही है हमारे style जो CSS को इसमें heading and paragraph define किया in body so अगर मैं इसके web page की बात करूँ आप यह वैप देश सकते हैं यहां पर हमारा this is a heading and this is a paragraph शो हो रहा है blue and red color में शो हो रहा है यहां पर आप देख सकते हैं wait यहां पर मैं आपको defining दिखा देती हूं to see and यहां पर हमने powder blue color define किया है यह जब हमने style c.html को open किया है so according to our saved css file यह हमें respective वार्ट पो गाइड कर रहा यह था हमारा example external के लिए next अगर हम बात कर रहे हैं अपने internal css की यह था हमारा particular code and यह हमारा उसका respective webpage and यह जो webpage आप देख सकते हैं मैंने कैसे provide क्या है paragraph के अंदर मैंने padding and margin provide की है अगर मैं बात करूं padding and margin के क्या difference है padding की अगर मैं आप से बात कर रही हूं with padding की अगर मैं बात कर रही हूं जो inside border के space पे दियान दे वो है और रेट पेराग्राफ define किया है और रेट पेराग्राफ define करने के बाद जो हमारा किस पे ध्यान दे inside border पे ध्यान दे वो था हमारा padding और जो हमारे outside border की space पे define करे वो क्या था हमारा margin सो आप देख सकते हैं spaces की containing हमारी अलग हो गई है इसी basis पे next यहां पे heading 1 के अंदर मैंने font size 300% दिया है and heading 1 के अंदर जब हमने blue heading को रन कर आया तो आप देख सकते हैं size कितना big आ रहा था so that's how हम contain करा सकते हैं अपने क्या web page को inside using CSS so I hope यह video आपको अच्छी लगी हो so please like, share and subscribe to our channel thank you so much have a nice day जब हुआ